तो इस वीडियो में जो हम हीरो आईएसएल का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा FC Goa versus Chennaiyin FC के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल गोवा। रात में 9:30 पीएम पे ये मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों आज का ये सेकंड मैच है। इससे पहले जो फर्स्ट मैच था एटीके मोहन बगान वर्सेस उड़ीसा एफसी वाला, वो कोविड के कारण पोस्टपोन्ड हो चुका है। तो होप करते हैं कि ये वाला मैच सही से हो जाए। तो फिलहाल बात करें एफसी गोवा और चेन्नई एफसी की, तो दोनों टीम्स इस सीजन मिक्स सा परफॉर्मेंस कर रही है ना, बहुत ज़्यादा अच्छा है बहुत ज़्यादा खराब है। प्रॉपर मिड टेबल की साइड है इस सीजन। अगर आप बात करें दोनों ही क्लब्स की, अगर मैं आपको पॉइंट टेबल दिखाऊं, सिक्स में चेन्नईयन है, नौ में चार जीती है, दो ड्रॉज हैं, तीन लॉसेस हैं, डिसेंट नौ गोल मारे, ग्यारह गोल कंसीड किए, चौदह उनके पॉइंट है। अटैकिंग वाइज ठीक ठाक किया अभी तक चेन्नई ने, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं किया है, बहुत खराब भी नहीं किया है, ठीक ठाक किया है। नौ मैचेस में नौ गोल मारे हैं, बट डिफेंसिवली ये टीम ने अच्छा किया अभी तक, नौ मैचेस में ग्यारह गोल कंसीड किए और चौदह उनके पॉइंट है। अब इनके अटैक में एक और प्लेयर जुड़ चुका है, वो है वास्कस, जो हीरो आईएसएल का one of the top striker माना जाता है। जमशेदपुर एफसी से अब चेन्नई एफसी आ गए, तो अब उनके आने से श्योरली अटैक और ज़्यादा इंप्रूव होगा। एफसी गोवा अभी फिलहाल नाइन्थ पोजीशन में, अभी अभी इनके मैनेजर चेंज हुए हैं, जुआन फेरेंडो जा चुके हैं एटीके मोहन बगान, उनके प्लेस में इंडियन डेरिक परेरा इनके न्यू मैनेजर है। नौ में सिर्फ दो जीते हैं, तीन ड्रॉस, चार लॉसेस हैं, अच्छे तेरह गोल मारे हैं, बट इस सीजन गोवा डिफेंसिवली अच्छा नहीं कर रही है। अट्ठारह गोल इन्होंने कंसीड किया और, और नाइन इनके पॉइंट है। अब अगर टॉप फोर के लिए जाना है इन दोनों क्लब्स को, तो ये मैच जीतना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, बिकॉज अगर ये मैच भी नहीं जीतती है खासतौर पे एफसी गोवा, तो इनके चांसेस ऑलमोस्ट खत्म हो जाएंगे टॉप फोर के। और अगर एफसी गोवा ये मैच जीतती है तो यहाँ से बेंगलुरु के ऊपर चली जाएगी, और अगर आज चेन्नईयन ये मैच जीतती है तो चेन्नईयन भी यहाँ पे टॉप फोर में आ जाएगी। तो टॉप फोर यानी कि प्ले ऑफ्स की रेस के लिए ये मैच दोनों टीम्स के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होगा, एक डू और डाई मैच होगा इवन एफसी गोवा के लिए। रिसेंट फॉर्म एफसी गोवा की कुछ बहुत अच्छी नहीं है, जब से जुआन फेरांडो गए हैं, तीन मैचेस हुए हैं, वन वन ड्रॉ है उड़ीसा एफसी से, टू वन एटी के मोहन बगान से आ रहे, पिछला मैच एक टू टू ड्रॉ है केरला ब्लास्टर से। तो लास्ट तीन मैचेस में एक भी विक्ट्री नहीं है, दो ड्रॉज है, एक लॉसेस हैं। और चेन्नई एफसी की रिसेंट फॉर्म भी अच्छी नहीं है, दो लगातार बड़ी लॉसेस है, three nil Kerala Blaster, four two Bengaluru FC, लेकिन पिछले मैच में कम बैक गया, एक नैरो वन नील मार्जिन से जमशेदपुर एफसी को हराया है। तो दोनों टीम्स की रिसेंट फॉर्म कहेंगे कोई ज़्यादा खास नहीं है, और इस मैच में विनर प्रिडिक्ट कर पाना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बिकॉज ये एक ओपन मैच है। गोवा चेन्नईयन को हराने में पूरी तरह से केपेबल है, चेन्नईयन गोवा को हराने में पूरी तरह से केपेबल है, तो कोई भी टीम जीत सकती है। तो स्मॉल लीग में मैं एक बैलेंस साइड बनाऊंगा जहां मैं कुछ प्लेयर गोवा और कुछ प्लेयर चेन्नई एफसी के लूंगा, और जो मैं इस मैच की आठ ग्रैंड लीग टीम पोस्ट करूंगा लाइनअप आने के बाद, उन जीएल टीम्स में मैं कुछ कॉम्बिनेशन चेन्नई के, कुछ कॉम्बिनेशन एफसी गोवा के और शोनली वन वन टू टू और जीरो जीरो ड्रॉ वाले कॉम्बिनेशन पोस्ट करूंगा। तो फिलहाल मैंने आपको बता दिया स्मॉल लीग में मैं एक बैलेंस टीम बनाऊंगा इस मैच में। तो प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं, उससे पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले एफसी गोवा की बात कर लेते हैं। तो फेवरेट्स तो कोई भी नहीं है, मैं एक बैलेंस साइड बनाऊंगा। तो अगर मैं गोवा के पांच प्लेयर पिक करूंगा, मैं छह प्लेयर चेन्नई के भी पिक करूंगा। अगर मैं गोवा के छह प्लेयर पिक करूंगा, मैं तो चेन्नई के पिक करूंगा पांच प्लेयर्स, यानी कि एज मैं किसी एक टीम को नहीं दूंगा, एक बैलेंस टीम बनाने वाला हूं। तो फिलहाल गोवा के लिए धीरज इनके गोलकीपर होने वाले हैं, थ्री इन द बैक में आज ये खेलेंगे। अली वापस आएंगे बिकॉज यहाँ पे फोर ही फॉरनर अलाउड है, तो नोगुएरा वापस आ रहे हैं, तो फॉक्स को यहाँ पे बेंच में बैठाया जाएगा। इनके साथ होंगे आइवन गोंजालिस और डोलिंग, और दो इनके विंग बैक्स होंगे सेरिटन फर्नांडिस और सावियर गामा। तो ये पांचों प्लेयर Dream11 में डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है। अभी के लिए डिफेंडर में शॉर्ट करूंगा दोनों टीम्स के, बिकॉज दोनों टीम्स के पास मिडफील्ड प्लस फॉरवर्ड सेक्शन में बहुत क्वालिटी है। तो मैं डिफेंडर टोटल तीन ले जाऊंगा, यानी कि टू प्लस वन में ले जाऊंगा। दो डिफेंडर या FC Goa plus one defender में अपोनेंट चेन्नई के ले जाऊंगा, या one defender FC Goa plus दो दो डिफेंडर में अपोनेंट चेन्नई के ले आऊंगा, यानी कि टोटल मिला के मैं तीन ही डिफेंडर ले जाऊंगा। स्मॉल लीग की मैं बात कर रहा हूँ, बिकॉज डिफेंस से ज्यादा दोनों टीम्स की मिडफील्ड और अटैक में क्वालिटी है, और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ दोनों जगह से स्कोर आ सकता है। तो फिलहाल के लिए इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन चॉइस है आइवन गोंजालिस। सिलेक्शन भी हाई है, डिफेंस में इस टीम के लीडर है, हेडर्स में कभी भी गोल मार सकते हैं। अब तो डिफेंसिव पॉइंट भी ज़्यादा देने लगे हैं लास्ट कुछ मैचेस में, और पासेस भी बहुत ज़्यादा करते हैं। तो गोंजालिस अभी के लिए मेरी नंबर वन चॉइस है। सेकंड में जाऊंगा सावियर गामा के साथ। मैंने आपको बताया था पास्ट मैचेस में भी जब इनको लेफ्ट बैक खिलाया जाता उतने इफेक्टिव नहीं थे, लेकिन जब से थ्री इन द बैक में गोवा ने शिफ्ट करा है, एज अ विंग बैक खेला है, तो आप देखिए कितना अटैक कर रहे हैं गामा। पिछले मैच में तो एक असिस्ट भी दिया, ओपन प्ले से गोल भी कर सकते हैं और ठीक ठाक डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी दे। तो अभी के लिए मेरी टॉप टू चॉइस है। थर्ड में सेरिटन या डोलिंग में किसी एक के साथ जा सकते हैं। सेरिटन प्लेयर अच्छे हैं, सिलेक्शन इनका अच्छा है, बट ये कंसिस्टेंट नहीं है, लेकिन कभी कभी ये मूवमेंट ऑफ ब्रिलियंट प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन अभी के लिए उतना ट्रस्ट मुझे नहीं है। ढोलिंग लास्ट कुछ मैचेस में डिसेंट डिफेंसिव पॉइंट दे रहे हैं। तो अगर मेरे को एक चूज करना हो मैं गोंजालिस के साथ जाऊंगा, दो चूज करना हो मैं गामा के साथ जाऊंगा। आप गामा के प्लेस में डोलिंग सेरिटन में अपने अकॉर्डिंग पिक कर सकते हैं। अली मेरी लास्ट चॉइस रहने वाले हैं। ईडू बेडिया मस्ट पिक रहेंगे इस टीम के one of the best player है। पिछला मैच आपने देखा तो याद होगा आपको, डायरेक्ट फ्री किक में इन्होंने गोल मार दिया, क्या सॉरी डायरेक्ट कॉर्नर किक में इन्होंने गोल मारा, क्या कर्लिंग बॉल दी, और डायरेक्ट कॉर्नर किक में बहुत रेयर गोल देखने को मिलता है, इन्होंने मारा। इसके अलावा विदाउट गोल असिस्ट अच्छे पॉइंट देते हैं हर मैच में, पासेस करते हैं, टैकलिंग इंटरसेप्शन करते हैं, चांस क्रिएट करते हैं, free kick corner kick share करते हैं ऑर्टीज के साथ। तो ईडू बेडिया मस्ट पिक रहेंगे मिडफील्ड सेक्शन में। ग्लेन मार्टिन्स एक बहुत हार्ड वर्किंग इंडियन प्लेयर है, ये बहुत अच्छी प्रेसिंग करते हैं, पूरे मैच में देखना आप हर जगह भागते रहते हैं, प्रेस करते हैं और डिफेंसिव पॉइंट अच्छे देते हैं, पासेस करते हैं, लॉन्ग रेंज से शूट लेते हैं। तो अगर आपको 20-25 पॉइंट वाला प्लेयर चाहिए मिडफील्ड में, ग्लेन मार्टिन एक ऑप्शन हो सकते हैं। ईडू बेडिया मस्ट पिक रहेंगे, बट मार्टिन एक अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं जिनको आप कंसीडर कर सकते हैं। नोगुएरा भी मस्ट पिक रहेंगे, इस टीम का one of the best attacking player है अलॉन्ग साइड ऑर्टिज। ये ऑलरेडी नोगुएरा आप देखिए दो गोल एक असिस्ट कर चुके हैं, goal assist chance create shots on target हर चीज में कैपेबल है। तो नोगुएरा, ईडू बेडिया और थर्ड मस्ट पिक रहेगा, रहेगा प्लेयर ऑर्टिज, जो इस टीम का टेलिस्मैन है, ऑलरेडी तीन गोल तीन असिस्ट कर चुके हैं, पेनाल्टी टेकर है, डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन रहेंगे इस मैच में, कैप्टन वाइस कैप्टनसी, क्योंकि कैप्टनसी नहीं, अगर मैं गोवा को फेवर कर रहा हूँ तब तो मैं इनको कैप्टन करूंगा, बट अगर मेरे ड्रॉ के लिए जा रहा हूँ तो मैं इनको कैप्टन या वाइस कैप्टनसी में कुछ दे सकता हूँ। और टीज मस्ट पिक रहेंगे, तीन गोल तीन असिस्ट कर चुके हैं और एक अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी रहने वाले हैं। देवेंद्र मुरगांवकर, आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में इनके लिए स्पेस भी नहीं बचेगा। फॉरवर्ड सेक्शन में टू मैनी ऑप्शन है हमारे पास। दूसरा, अगर गोल असिस्ट नहीं आया उतने पॉइंट भी नहीं देते, बट केपेबल है, पोटेंशियल है इनके अंदर गोल मारने का, तो एक जीएल पिक हो जाएंगे। तो ये एफसी गोवा की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। मस्ट पिक प्लेयर बताओ तो नोगुएरा हो गए, बेडिया हो गए और तीज हो गए। फोर्थ मेरे आइवन गोंजालिस है। चार प्लेयर आई थिंक आपकी टीम में हंड्रेड परसेंट होने चाहिए। डिफेंस में एक एक्स्ट्रा जाना है, आप गामा सेरिटन ढोलिंग में किसी एक के साथ जा सकते हैं, मेरी चॉइस गामा रहेंगे। बाकी ग्लेन मार्टिन्स या देवेंद्र मुरगांवकर जैसे प्लेयर को भी कंसीडर किया जा सकता है। और ये इनके अभी तक के इस सीजन के स्टेट है हीरो आईएसएल के। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और एक फाइनल स्मॉल लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं चेन्नई एफसी की। तो बोरिस युग बाहर है इनके लिए, इनकी इलेवन देखते हैं। विशाल कायत होंगे इनके गोलकीपर, ये भी थ्री इन द बैक में खेलते हैं। साजिद ढोट, डेमियनविक और दास इनके तीन सेंटर बैक हैं। रीगन सिंह और जेरी लालियन उनके इनके दो विंग बैक्स। फिलहाल अगर मैं दो डिफेंडर पिक कर रहा हूँ अपोनेंट गोवा से, तो मैं यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा एक ही डिफेंडर पिक करूंगा। मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया, मैं डिफेंस से ज़्यादा दोनों टीम के मिडफील्ड और फॉरवर्ड प्लेयर पे ज़्यादा फोकस करूंगा, बिकॉज डिफेंसिव वाइज दोनों टीम्स में फैंटेसी वाइज उतनी ज़्यादा क्वालिटी मुझे नहीं दिख रही है। तो अभी के लिए इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे रीगन सिंह। सिलेक्शन भी आपको अच्छा दिखेगा और हर मैच में अच्छे डिफेंसिव पॉइंट ये दे रहे हैं और क्लीन शीट होने में प्लस उसके पॉइंट भी देंगे और ठीक ठाक असिस्ट पोटेंशियल भी है। बाकी लालियन भी ठीक ठाक है, लेकिन अगर मेरे को एक चूज करना हो मेरी चॉइस रहेंगे रीगन सिंह। डेमेनिविक हो गए, उतने डिफेंसिव पॉइंट नहीं देते, हेडर्स में अच्छे वो अलग बात है, बट डिफेंसिव पॉइंट उतने नहीं देते। ढोट पिछला मैच ठीक ठाक गया, बट अभी भरोसा नहीं कर सकते, अगले कुछ मैचेस देखते हैं। दास ने कुछ कुछ मैचेस में ठीक किया है, लेकिन अभी के लिए अगर मेरे को एक पिक करना हो मेरी चॉइस रीगन सिंह रहेंगे। अगर मेरे को दो पिक करने हो मे भी मेरी सेकंड चॉइस जेरी लालियन ज्वाला रहेंगे। अनिरुद्ध थापा मस्ट पिक रहेंगे, इस टीम के कैप्टन है, इंडियन प्लेयर और हर मैच में बीस से पच्चीस सेव पॉइंट हमें देते हैं।
अपनी डिफेंसिव एबिलिटी से और कॉर्नर किक वगैरह भी कुछ कुछ लेते हैं। दूसरा, ये ओपन प्ले से गोल करने में भी केपेबल है, बीच बीच में रैंडम गोल्स आते हैं, तो अभी के लिए थापा एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे मिडफील्ड सेक्शन से। मेरे अकॉर्डिंग थापा या ग्लेन मार्टिन्स में आपको किसी ना किसी एक को पिक करना चाहिए, आप चाहे दोनों को भी पिक कर सकते हैं। जर्मनप्रीत सिंह पिछले कुछ मैचेस अच्छे गए, बट अभी के लिए इनसे बहुत अच्छे ऑप्शंस मिल रहे हैं, तो मैं स्मॉल लीग में कंसीडर नहीं कर रहा हूँ, लेकिन एक ऑप्शन आपके लिए जरूर हो सकते हैं। अगर आपको कोमन जैसे या आपको मुरजायब फॉरवर्ड में लग रहा फ्लॉप जाएंगे, वास्कस फ्लॉप जाएंगे, उनको हटा के आप जर्मनप्रीत सिंह को पिक कर सकते हैं। थापा की तरह कोमन भी मस्ट पिक रहेंगे, विदाउट गोल असिस्ट अच्छे पॉइंट देते हैं, कॉर्नर किक फ्री किक भी शेयर करते हैं थापा के साथ, और पिछले मैच में असिस्ट दिया था। और तो और पहले तो ये पेनल्टी भी ले रहे थे, लेकिन अब मेरे अकॉर्डिंग वास्कस आ गए तो वही पेनल्टी लेंगे, पेनल्टी शायद अब इनको ना मिले। स्टिल ये ओपन प्ले से गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है, सिलेक्शन भी अच्छा खासा है, तो थापा के अलॉन्ग साइड कोमेन भी मस्ट पिक रहने वाले हैं। मुरजायब लास्ट कुछ मैचेस बहुत अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने किया है, तो अभी के लिए मैं इनको भी पिक करने वाला हूँ। बट अगर आपको लग रहा है इनका गोल असिस्ट नहीं आएगा, आप इग्नोर कर सकते हैं, बिकॉज अगर इनका गोल असिस्ट नहीं आया चांसेस है सब्सिट्यूट हो सकते हैं, क्योंकि गिक्वीज ने पिछले मैच में गोल मारा है, तो मे भी अगर से अच्छा नहीं खेले सिक्सटी सिक्सटी फाइव मिनट में सब्सिट्यूट किए जा सकते हैं। लेकिन लास्ट कुछ मैचेस अच्छे गए, पिछले मैच में एक अच्छी फ्री किक भी इन्होंने ली थी, तो अभी के लिए मैं मुरजैक पे ट्रस्ट कर रहा हूँ, दो गोल दो असिस्ट मार चुके हैं। वास्कस वापस आ गए हैं चेन्नई एफसी में, आपको याद होगा 2019-20 वाला सीजन में यहाँ से खेले थे इन्होंने ओवन कॉयल के अंडर में और फाइनल तक पहुंचाया था चेन्नई एफसी को। उसके बाद ये जमशेदपुर गए थे, इस सीजन वहाँ ग्रेग स्टीवर्ट ने इतना अच्छा खेला कि ये थोड़े आउटशाइन जैसे हो गए थे, तो इस वजह से मे भी मुझे लग रहा है यही रीजन है इनका क्लब छोड़ने का। अब ये वापस चेन्नई एफसी में आ गए, बहुत क्लिनिकल स्ट्राइकर है, हाफ सर्विस को भी कन्वर्ट कर देते हैं, तो अभी के लिए मैं वास्कस भी सोली पिक करूंगा। अगर आप चेन्नई एफसी फेवर कर रहे हैं, आप सोली इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, या आपको लग रहा है ड्रॉ होगा तब भी आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। और इनके आसपास इतने क्वालिटी प्लेयर्स हैं, इनके लिए बॉल बनाने के लिए मुरजायब है, कोमैन है, थापा है, तो ये वास्कस शोली यहाँ पे एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। तो ये चेन्नई एफसी की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। Must pick player I think goalkeeper important हो सकते हैं, मस्ट पिक नहीं है, रीगन सिंह है मस्ट पिक, कोमैन है, थापा और मेरे फोर्थ मस्ट पिक प्लेयर है वास्कस। बाकी मुरजैब आप पिक कर सकते हैं, आपको लग रहा है मुरजैब फ्लॉप जाएंगे या वास्कस फ्लॉप जाएंगे, आप जर्मन सी जर्मनप्रीत सिंह जैसा प्लेयर पिक कर सकते हैं। एक और डिफेंडर ले जाना है, जेरी लालवेन जला ऑप्शन हो सकते हैं। फिलहाल ये इनके अभी तक के इस सीजन के स्टेट हैं हीरो आईएसएल के। अभी के लिए प्रिडिक्ट कर पाना बहुत मुश्किल है मैच, तो मैं एक सेफ वन वन ड्रॉ के लिए जा रहा हूँ। या मेरी प्रिडिक्शन इधर साइड टू वन है, या एफसी गोवा टू वन से जीत सकती है या चेन्नई एफसी टू वन से जीत सकती है। फिलहाल जो मेरी डेमो रफ टीम है वो एक वन वन ड्रॉ के अकॉर्डिंग है। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है, विशाल कायत मेरे गोलकीपर हैं, आप यहाँ पे धीरज सिंह ले सकते हैं एफसी गोवा के गोलकीपर। रीगन मैंने लिए हैं, सावियर गामा और आइवन गोंजालिस मैंने पिक किए हैं। यहाँ अनिरुद्ध थापा है, ईडू बेडिया है, व्लादिमीर कोमान है और नगुएरा है। आप क्या कर सकते हैं, थापा के प्लेस में ग्लेन मार्टिन्स ले सकते हैं, कॉल आपका है, बट थापा थोड़ा ज़्यादा मोस्ट लाइकली हो सकता है गोल स्कोर करने में अगर थापा और ग्लेन मार्टिन्स को कंपेयर किया जाए। फॉरवर्ड में वास्कस मैंने लिया है और तीज है, और मिल्ला मुरजायब है। फिलहाल अगर आप वन वन ड्रॉ के लिए जा रहे हैं तो मेरे अकॉर्डिंग ओर्टीज, वास्कस, नोगुएरा, मुरजायब ये बेस्ट ऑप्शन रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टनसी के। ज़्यादा सेफ मेरे अकॉर्डिंग ओर्टीज वास्कस का कॉम्बिनेशन रहेगा। अगर आपको लग रहा है एक चेन्नई विक्ट्री होगी, आप वास्कस मुरजायब या वास्कस कोमैन ऐसे कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है गोवा विक्ट्री होगी, आप ओर्टीज नोगुएरा, ओर्टीज बेडवा को कैप्टन, बेडिया को कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। जो भी मेरी final small league team with आठ ग्रैंड लीग टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में लाइनअप आने के बाद, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।